तो दोस्तो OnePlus की Nord series में इस बार आपको एक new upcoming phone देखने को मिलने वाला है और वो है OnePlus Nord 2 और OnePlus Nord 2 की कुछ leaks 91.com में देखने को मिल रही है जिससे ये confirm हो चुका है कि OnePlus Nord 2 इंडिया में बहुत जल्दी launch होने वाला है ये phone OnePlus Nord से काफी ज्यादा upgraded होगा तो इस बार आपको OnePlus Nord 2 में काफी amazing और different features देखने को मिल जाएंगे साथ में आपको 5G connectivity भी इस phone में देखने को मिलेगी और उससे भी अच्छी बात ही है कि OnePlus Nord 2 की जो price होगी वो mid segment price range में आपको ये phone देखने को मिलेगा तो यदि आप OnePlus Nord 2 के लिए काफी excited है मेरे दोस्त तो आप इस वीडियो को end तक जरूर देखिएगा क्योंकि आपको इस बार इस phone में काफी different features देखने को मिलेंगे जैसे कि यहाँ पर आपको एक latest processor देखने को मिल जाएगा MediaTek की तरफ से Dimensity 1200 साथ में इस फोन में इस बार camera को भी काफी upgrade किया गया है और display भी काफी देखने को मिल जाएगी तो चलिए करते हम वीडियो को start और सबसे पहले हम देखते हैं इस phone के looks और design को तो इस फोन में आपको back और front में glass का support देखने को मिल जाता है और अगर हम इस phone के processor को देखें तो इस phone में MediaTek का एक latest processor देखने को मिलता है Dimensity 1200 और यदि Dimensity 1200 की performance को हम compare करें Snapdragon से तो इस processor की जो performance है वो Snapdragon 870G के equal देखने को मिल जाती है Dimensity 1200 फ्लेक्सिक लिवल का processor है साथ में आपको इस phone में dual 5G connectivity का support भी देखने को मिल जाता है और अगर RAM और ROM की बात करें तो यहां पर आपको इस phone में lowest variant देखने को मिलता है 6GB 128GB, 8GB 128GB और highest variant आपको देखने को मिल जाता है 12GB 256GB साथ में storage type आपको देखने को मिलता है UFS 3.1 और LPDDR4X RAM का support भी देखने को मिल जाता है इस phone में जो processor है उसकी clock speed आपको 2.6GHz तक देखने को मिल जाती है तो phone का जो processor है वो काफी जादा अच्छा है performance और speed आपको इस phone में काफी अच्छी देखने को मिल जाती है इस phone में आपको oxygen OS का support देखने को मिलता है और phone जो है वो आपको out of the box Android 11 पर run देखने को मिल जाता है phone में आप different type के apps run कर सकते हैं multiple tasking कर सकते हैं और high graphics games बड़े आराम से खेल सकते हैं तो चलिए अब हम देखते हैं इस phone के camera को तो इस बार आपको इस phone में back में तीन camera का setup देखने को मिल जाता है main camera जो है वो 50 megapixel का मिलता है साथ में आपको Sony का sensor देखने को मिल जाता है IMX 766 8 megapixel का ultrabit camera देखने को मिलता है और 2 megapixel का macro camera देखने को मिल जाता है 50 megapixel का Sony के sensor के साथ तो यहाँ पर image optimization के काफी अच्छे options देखने को मिलता है different type की features देखने को मिल जाते हैं camera में जैसे pro mode, night mode और portrait mode with different type के filter के साथ तो यहाँ पर camera की quality काफी amazing होने वाली है चलिए हम देखते हैं इस phone के display को तो यहाँ पर आपको देखने को मिलता है 6.4 inch का full HD pleasure resolution के साथ super remote panel display साथ में यहाँ पर आपको 90 Hz का higher refresh rate देखने को मिल जाता है इस display में आपको in display fingerprint का support भी देखने को मिलता है लेकिन यहाँ पर OnePlus Note 2 में 90 Hz के refresh rate से जादा अच्छा आपको 120 Hz का refresh rate देखने को मिले तो जादा अच्छा रहेगा डिस्प्ले में आपको smoothness और brightness level भी काफी अच्छी देखने को मिल जाती है चलिए हम इस phone के बैटरी को देखें तो यहाँ पर आपको 4500 mH की एक सांदार बैटरी देखने को मिलती है साथ में आपको एक fast charger देखने को मिलता है 65W का तो आपको यहाँ पर fast charger देखने को मिल जाता है जिसे आप इस phone की बैटरी को जल्दी से जल्दी चार्ज कर सकते है अगर हम इस phone की price की बात करें कि यह phone कितने price range में इंडिया में launch हो सकता है तो इस phone का lowest variant आपको 26 या 27,000 तक देखने को मिल जाएगा और इसका highest variant जो की 12GB 256GB है वो आपको 32,000 की range में देखने को मिलेगा और अगर हम इस phone की launching की बात करें कि यह phone आपको इंडिया में कब तक देखने को मिल सकता है तो इस phone की launching सायद आपको जुलाई के मन्त में देखने को मिल जाए तो दोस्त यह रही कुछ specification इस smartphone के बारे में नीचे comment section में जरूर बताएगे कि आपको इस smartphone की specification कैसी लगए I hope आपको वीडियो पसंद आई हो वीडियो को like करिए, share करिए, channel को subscribe कर दीजे with bell icon मिलते हम आप से नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए, bye bye, take care